Hey guys welcome back to my channel the Rekha's gallery. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पालक की खिचड़ी। तो आइए देख लेते हैं उसके लिए क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पर मैंने पालक ले ली है छोटी छोटी सी काट कर, और उसके बाद मैंने ले ली है उड़द की दाल। उड़द की दाल ले ली है, आप कोई भी दाल ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने उड़द की दाल ली हुई है। और ये ले लिए चावल, मैंने एक कप चावल धोकर रख लिए हैं। और ये ले लिया है, तो यहाँ पर ले लिया है मेथी, जीरा और हींग डालने के लिए, और ले लिया है कुकर, और उसमें जाएगा हमारा रेगुलर का मस्टर्ड ऑयल। तो बस थोड़ा सा यहाँ पर मैंने एक चमचा ऑयल डाल लिया है और इसको गर्म होते ही इसमें डालेंगे सबसे पहले मेथी, क्योंकि मेथी को थोड़ा चिटकने में टाइम लगता है और जीरा तो यूँ सेकेंडों में चिटक जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए मेथी हमारी चिटक गई है और अब इसमें डालेंगे हम जीरा अपना, क्योंकि मेथी के बाद में ही जीरा डालें और इससे बहुत अच्छे सारे फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं, इसलिए मेथी आप ज़रूर डालें। मेथी की खिचड़ी आपको अच्छे से डाइजेस्ट करेगी। यहाँ पर देखिए जीरा डाल दिया है और हींग भी डाल दी है। और अब बारी आती है यहाँ पर पालक डालने की, तो इसमें आप पालक डालेंगे और ये देखिए पालक डाल दिए। अब होली आने वाली है, आप होली के टाइम में ये बनाकर ज़रूर खाइए। अब इसमें डाल दिए हैं चावल और ये धुले हुए रखे हुए थे चावल, और ये उड़द की दाल भी धो ली है, वो भी हमने इसमें डाल ली। और अब इसमें जाएगा बस नमक जाना बाकी है इसमें, बाकी सारी चीज़ें इसमें मिक्स हो गई हैं। सिंपल सी खिचड़ी है ये। और इसमें ये डालेंगे पानी। पानी थोड़ा जैसे आप खिचड़ी बनाते हैं उसे कम ही डालें, क्योंकि पालक में बहुत सारा पानी होता है तो वो अपना पानी छोड़ेगी। अगर आपको थिक रखनी है तो आप थोड़ा पानी डालें, अगर आप पतली खाना चाहते हैं तो आप अपना अपने टेस्ट के हिसाब से पानी मिला सकते हैं, कम या ज़्यादा। त्योहारों के टाइम में बहुत हो जाता है उल्टा सीधा खाना, ऑयली ऑयली, तो ये आप सिंपल से खिचड़ी बनाकर, हेल्दी सी खिचड़ी बनाकर आप खा सकते हैं। तो यहाँ पर जाएगा सॉल्ट, ये मैंने रेगुलर वाला वाइट सॉल्ट डाला हुआ है। बस इसको अच्छे से चलाकर बंद कर देंगे और एक विज़ल आने पर आप अपने कुकर के हिसाब से कर सकते हैं। मेरे कुकर में एक विज़ल में ही राइस पक जाते हैं, तो बस मैं एक विज़ल में ही खिचड़ी पका लूँगी। और इसके बाद में तो चलिए अपनी कुकर को देख लेते हैं, एक सीटी आ गई है। वाह, खिचड़ी हमारी बनकर एक हेल्दी खिचड़ी रेडी हो गई है। ये देखिए कितनी टेस्टी सी दिख रही है। तो यार जो मेरे चैनल पर नए आए हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहें, मुझे आगे बढ़ाते रहें और मेरे वीडियो को थोड़ा सपोर्ट करते रहें। तो ये देखिए हमारी हेल्दी सी खिचड़ी बनकर तैयार हो गई है, पालक की खिचड़ी। तो आप त्योहारों में यह हल्का खाना ज़रूर खाइए ताकि आपकी हेल्थ में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और ये खिचड़ी आपको काफ़ी हेल्प करेगी। त्योहारों में आप ये जो तला भुना खाएंगे तो उसमें ये सिंपल खाना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा खाने के लिए। तो इसको ज़रूर बनाकर खाएं, एक बार ट्राई करें।
और टेस्ट के हिसाब से उसमें घी भी थोड़ा।